जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, जीवित पुत्रिका का व्रत अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है और इस बार अष्टमी तिथि को लेकर कई पंचांगों में भेद है। अष्टमी तिथि की शुरुआत और समाप्ति के समय को लेकर लोगों में काफ़ी उलझन बनी हुई है, क्योंकि अष्टमी तिथि से पहले लोगों को nahay khay और ओठगन की विधि करनी होती है और अष्टमी तिथि शुरू होते ही निर्जला व्रत भी शुरू हो जाता है। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से हम यही बताएंगे कि आपको nahay khay व सरगी के लिए शुभ समय क्या रहेगा और अष्टमी तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी, इस कन्फ्यूज़न को भी दूर करेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि जितिया व्रत अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है। इस दिन महिलाएं अपनी संतान की लंबी आयु और सौभाग्य की प्राप्ति के लिए निर्जल उपवास रखती हैं। हालांकि इस बार यानी साल 2021 में अष्टमी तिथि को लेकर पंचांगों में मतभेद है। आपको बता दें कि मिथिला पंचांग के अनुसार अष्टमी तिथि की शुरुआत 28 सितंबर 2021 की दोपहर को तीन बजकर पंद्रह मिनट पर होगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 29 सितंबर 2021 की शाम को पाँच बजकर पाँच मिनट पर हो जाएगी। जबकि बनारस पंचांग के अनुसार अष्टमी तिथि की शुरुआत 28 सितंबर 2021 की शाम को छह बजकर सोलह मिनट पर होगी और अष्टमी तिथि की समाप्ति 29 सितंबर 2021 की रात को आठ बजकर उनतीस मिनट पर होगी। तो इस तरह से बनारस पंचांग के मुताबिक जितिया व्रत 24 घंटे का होगा, तो वहीं मिथिला पंचांग के अनुसार जितिया व्रत 36 घंटे का होगा। अगर आप मिथिला पंचांग के अनुसार जितिया का व्रत करते हैं तो आपको nahay khay 27 सितंबर 2021 दिन सोमवार को करना होगा, जबकि बनारस पंचांग के अनुसार nahay khay 28 सितंबर 2021 दिन मंगलवार को होगा। इसी तरह से मिथिला पंचांग के अनुसार जितिया का व्रत 28 सितंबर दिन मंगलवार को रखा जाएगा, जबकि बनारस पंचांग के अनुसार जितिया व्रत 29 सितंबर 2021 दिन बुधवार को रखा जाएगा। वहीं बात करें व्रत पारण के समय की, तो मिथिला पंचांग के अनुसार जितिया व्रत का पारण 29 सितंबर 2021 की शाम को पाँच बजकर पाँच मिनट के बाद किया जाएगा, जबकि बनारस पंचांग के अनुसार जितिया व्रत का पारण 30 सितंबर 2021 की सूर्योदय के बाद होगा।
आपको बता दें कि मिथिला पंचांग के अनुसार जितिया व्रत प्रदोष काल व्यापनी अष्टमी तिथि को प्रधानता देता है, जबकि बनारस पंचांग के अनुसार उदया काल की अष्टमी तिथि को प्रधानता दी जाती है। दोस्तों, एक बात बताना चाहूँगी कि आप एक बार अपने क्षेत्रीय पंचांग या अपने पंडित जी से अष्टमी तिथि जरूर कंफर्म कर लें। वैसे जो लोग मिथिला पंचांग को मानते हैं उनके लिए nahay khay 27 सितंबर, जितिया व्रत 28 सितंबर और पारण 29 सितंबर को किया जाएगा, जबकि बनारस पंचांग के अनुसार nahay khay 28 सितंबर, जितिया व्रत 29 सितंबर और जितिया व्रत का पारण 30 सितंबर को किया जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं सरगी और ओठगन के मुहूर्त की। तो आपको बता दें कि सरगी nahay khay की रात या जितिया व्रत वाले दिन सूर्योदय होने से पहले ही खा लेनी चाहिए, क्योंकि सूर्योदय होने के बाद कुछ भी खाना पीना नहीं चाहिए। उसके बाद निर्जला व्रत स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं मिथिला पंचांग के अनुसार सरगी खाने का समय क्या रहेगा। तो आपको बता दें कि जो लोग मिथिला पंचांग के अनुसार 28 सितंबर को जितिया का व्रत रखेंगे तो उनके लिए सरगी खाने का समय 28 सितंबर की प्रातःकाल तीन बजकर पंद्रह मिनट से लेकर सुबह पाँच बजे तक रहेगा। आप इस समय के बीच में अपनी सरगी और ओठगन कर सकते हैं। तो वहीं बनारस पंचांग के अनुसार सरगी 29 सितंबर की सूर्योदय होने से पहले खाई जाएगी और इस दिन सूर्योदय सुबह छः बजकर तेरह मिनट पर होगा। तो आप सूर्योदय होने से लगभग एक घंटे पहले सरगी और ओठगन कर लें। तो आप सुबह पाँच बजे तक अपनी सरगी और ओठगन कर लें, यही सही रहेगा। ध्यान रखें कि सरगी में आप सिर्फ मीठा भोजन ही करेंगी, इसमें नमकीन खाना सख्त मना होता है। इस समय माताएं दही, चीनी, खीर या फिर उठगन खा लें, लेकिन इसके बाद आपको दोबारा भोजन नहीं करना है। दोस्तों, एक बात बता दूं कि आप व्रत का पारण करने के बाद कैसा भी भोजन कर सकती हैं, लेकिन यदि आपने डलिया चढ़ाया है तो डलिया का प्रसाद ग्रहण करके और प्रसाद में सबसे पहले खीरा खाएं। इसके बाद नोनी का साग, मंडुआ की रोटी आदि खा सकती हैं। दरअसल नोनी का साग, मंडुआ की रोटी nahay khay के दिन भी खाई जाती है, लेकिन आपके यहाँ जो भी प्रचलन हो वह चीज़ खा के अपने व्रत का पारण करें। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।